नमस्कार मित्रों, मैं Ravish Mishra Sagar Academy के ऑनलाइन क्लासेस वीडियो में आपका स्वागत करता हूं। आज हम लोगों की पहली वीडियो जाएगी आपकी Sagar Academy की ओर से। तो सबसे पहला काम आपको हम परिचय करा देते हैं। ये Sagar Academy के ऑनलाइन क्लासेस है, सभी का स्वागत है। यहाँ जैसे लिखा है welcome to all Sagar Academy online classes. और जो आज हम लोग पहला टॉपिक पढ़ेंगे वो होगा हम लोगों का Alphabet. पहला टॉपिक मित्रों Alphabet. Alphabet को हिंदी भाषा में वर्णमाला कहते हैं। Alphabet को हिंदी भाषा में वर्णमाला कहते हैं। वर्णमाला दो शब्दों का मेल है। पहला शब्द है वर्ण और दूसरा शब्द है माला। अगर दोनों का अर्थ अलग अलग निकालें तो वर्ण का मतलब होता है अक्षर और माला का मतलब होता है क्रम। अर्थात अगर दोनों को जोड़ दें तो वर्णमाला का मतलब होगा अक्षरों का क्रमित समूह। वर्णमाला का मतलब होगा अक्षरों का क्रमित समूह। ऐसा अध्याय जिसमें अक्षरों का क्रम से आने वाला समूह रहेगा। यहाँ पर वर्णमाला के बिना किसी भी भाषा का ज्ञान संभव नहीं है। इसलिए मित्रों सबसे पहले हम लोग Reasoning तर्क भाषा में वर्णमाला चैप्टर को ही पढ़ेंगे। तो अब इस चैप्टर में हमें सबसे बेसिक चीज हमें ध्यान रखना है और वो है हमारे सामने आ गया अब प्लेस वैल्यू। इसे हम लोग कहेंगे प्लेस वैल्यू। प्लेस वैल्यू को हिंदी भाषा में कहते हैं स्थानीय मान। हर अक्षर का एक सुनिश्चित स्थान है और स्थान के कारण पड़ा हुआ मान स्थानीय मान कहलाता है। बोर्ड पर आपके सामने प्लेस वैल्यू हमने पहले से ही ऑलरेडी लिख रखा है, वो आपको दिख रहा होगा। थोड़ा सा इसको कैसे याद करेंगे इसके ऊपर विचार करते हैं, क्योंकि याद करना ही मेन वर्क है हम लोगों का। तो मित्रों ध्यान दें इसको कि किस तरह से इसे याद किया जाएगा। तो अब सामने बोर्ड पर लिखा ही है, हम थोड़ा सा इसमें आपको ट्रिक देते चलते हैं। ए बी सी डी चार प्रकार, ध्यान दें, ए बी सी डी चार प्रकार, एक दो तीन चार। बचपन से लेकर आप आज तक ए बी सी डी पढ़ते होंगे और ए बी सी डी चार प्रकार, दो लिखने वाले दो पढ़ने वाले, याद कर सकते हैं बिल्कुल सरल। ए का एक, बी का दो, सी का तीन, डी का चार। ए बी सी डी चार प्रकार, एक दो तीन चार, ए का एक, बी का दो, सी का तीन, डी का चार। अब आगे बढ़े हम लोग तो इजोटी से ई का पांच। इजोटी एक शब्द है, ध्यान दें इसको, ई जे ओ टी वाई, इजोटी, ई जे ओ टी वाई। ई का पांच, जे का दस, ओ का पंद्रह, टी का बीस, वाई का पच्चीस। देखिए पांच पांच के गैप पर सारी प्लेस वैल्यू है, आप आराम से याद कर सकते हैं। ई का पांच, जे का दस, ओ का पंद्रह, टी का बीस, वाई का पच्चीस। तो इजोटी से, इजोटी से ई का पांच, आराम से इसको याद किया जा सकता है। इजोटी हम यहां लिख दे रहे हैं क्योंकि बीच बीच में हमें काम में आएगा इसका। तो E J O T Y, E का पांच, जे का दस, ओ का पंद्रह, टी का बीस, वाई का पच्चीस। तो इजोटी से ई का पांच, ये देखिए इजोटी एक शब्द है जिसमें से ई का कितना होगा पांच, जे का दस, ओ का पंद्रह, टी का बीस, वाई का पच्चीस। पांच पांच के गैप पर प्लेस वैल्यू है तो आसानी से आप याद कर सकते हैं। तो ई का कितना हो गया पांच। अब इजोटी से ई का पांच फिक्स है मेरा सिक्स। देखिए दोस्तों अगर हम बैटिंग करने आए तो गेंद कहां जाएगी, fix six, F for fix, और क्या फिक्स हो गया सिक्स, फिक्स सिक्स, याद कर सकते हैं। एफ का कितना सिक्स हो गया। अब जैसे जीएस पढ़ते हैं जनरल स्टडी, जीके पढ़ते हैं जनरल नॉलेज, जीक्यू पढ़ते हैं जनरल क्वेश्चन, जीक्यू याद रखिएगा जनरल क्वेश्चन 717, जीक्यू 717, जी का सात, जी का सात और क्यू का सत्रह, आसानी से याद हो सकता है जनरल क्वेश्चन से जी का सात। आगे एच का कैसे याद करेंगे, तो एच बिल्कुल खेल खेल में याद कर सकते हैं। एच की पैर मिला मुंडी मिला, ये देखिए दोस्तों एच हमने लिखा, एच की पैर मिला मुंडी मिला, तो एच की प्लेस वैल्यू कितनी हो गई आठ। आई का कैसे याद करेंगे, तो आई को टोपी पहना, आई का कैसे याद करेंगे, आई को ये आई लिखा है और टोपी पहना दो, आई को टोपी पहनाओ, सीधा प्लेस वैल्यू कितनी मिल गई नौ, बिल्कुल सही, इजोटी आई का नौ। और इजोटी हमने याद कराया था बीच में, आपको हमने कहा था कि ये शब्द का यूज करते रहेंगे, तो इजोटी से जे का कितना हो गया दस, इजोटी से जे का दस। तो देखिए मित्रों के इलेवन केल्विन कैसे याद करेंगे के का, के की कमर सीधी कर, देखिए के की कमर सीधी कर, बिल्कुल आसान, के की कमर सीधी कर, ये के नाम का बंदा है, इसकी कमर में मोच आ गई है, सीधी कर दीजिए, के की वैल्यू मिल जाएगी। और याद करना है तो टेम्परेचर का मात्रक होता है केल्विन, टेम्परेचर किससे नापते हैं हम लोग, केल्विन। के का कितना, के का इलेवन, केल्विन से याद कर लेंगे, के का कितना इलेवन। यल को टोपी पहना के डंडा दे दे, यल को बेचारे को टोपी पहनाइए और क्या दे दीजिए डंडा, यल को टोपी पहना के डंडा दे दे। हे उद्धव मन होत नहीं तेरह चौदह, हे उद्धव मन होत नहीं तेरह चौदह, म मतलब यम, न मतलब यन, यम का तेरह, यन का चौदह, आसानी से याद हो सकता है, मन तेरह चौदह, यम का तेरह, यन का चौदह, यम तेरह चौदह, याद कर लीजिए इसको, मन तेरह चौदह। आगे बढ़ते हैं तो इजोटी हमने जो शब्द दिया था उस इजोटी से ओ का पंद्रह, इजोटी से ओ का पंद्रह, इजोटी शब्द आपको हमने पहले शुरू में ही दे रखा था, ई जे ओ टी वाई, पांच दस पंद्रह बीस पच्चीस, ये प्लेस वैल्यू याद करने के लिए तो इजोटी से ओ का पंद्रह याद कर सकते हैं फ्रेंड्स। आगे चलें तो पी को उल्टा लटका के डंडा दे दे। बिल्कुल सिंपल, पी बेचारा सीधा साधा आदमी, उल्टा लटकाइए और क्या दे दीजिए, डंडा। पी को उल्टा लटका के डंडा दे दे। पी का कितना हो गया, 16। पी को उल्टा लटका के डंडा दे दे। जनरल क्वेश्चन याद कराए थे, जनरल क्वेश्चन जी क्यू 717, जनरल क्वेश्चन 717, जी का 7 और क्यू का 17, क्यू का कितना हो गया 17। आर का पैर तोड़ के डंडा दे दे, आर बेचारे का पैर तोड़िए और क्या दे दीजिए, डंडा दे दीजिए। बिल्कुल सिंपल, are का कितना हो गया 18। यस की कमर मिला के डंडा दे दे, यस की, देखिए ये यस है, यस की कमर मिला के डंडा दे दे, यस का कितना 19। टी का इजोटी से 20, इजोटी इसी दिन के लिए याद कराए हैं, टी का इजोटी से 20। एकदम सिंपल है, खेल खेल में सीखा जा सकता है। सारी प्लेस वैल्यू हम लोग बहुत आसानी से सीख सकते हैं, बस खेलते हुए इसको बोलते जाइए और ये प्लेस वैल्यू आपको कंठस्थ हो जाएगी। और मित्र प्लेस वैल्यू का काम आपके पांच चैप्टरों में आएगा। पांच चैप्टर कौन कौन से? Alphabet, coding decoding, analogy, classification, series. अभी हिंदी में भी इनके नाम बोल देंगे। तो सबसे पहले अब आगे बढ़ते हैं हम लोग इजोटी से। अब अगला है टी का इजोटी से 20, अल्ट्रावायलेट, नाम सुने होंगे, अल्ट्रावायलेट, अल्ट्रावायलेट हिंदी भाषा में बोलते हैं पराबैंगनी किरणें, सूर्य से निकलने वाली हानिकारक किरणें हैं। कई बार कंपटीशन में पूछा जा चुका है कि त्वचा का कर्क रोग किन हानिकारक किरणों से होता है, तो किन हानिकारक किरणों से होता है? अल्ट्रा वायलेट, यूवी 21 22, यू का 21 और वी का 22, डब्ल्यू का घर होता 23, यक्स का 24, वाई का इजोटी से 25 और जेड भूलोगे नहीं क्योंकि वर्णमाला में कुल कितने अक्षर होते हैं 26। तो इस तरह से प्लेस वैल्यू मित्रों पूरा तैयार करिए। देखिए वर्णमाला में इसका काम आएगा, कूट लेखन कूट वाचन में काम आएगा, सादृश्यता एनालॉजी चैप्टर पढ़ेंगे उसमें काम आएगा, श्रृंखला सीरीज चैप्टर पढ़ेंगे उसमें काम आएगा, क्लासिफिकेशन वर्गीकरण चैप्टर पढ़ेंगे। मतलब इन पांच चैप्टरों में ये प्लेस वैल्यू का यूज आएगा। प्लेस वैल्यू कुछ लड़के क्या करते हैं, परीक्षा में लिखते हैं एक से जेड तक, एक से छब्बीस तक, वो गलत तरीका है मित्र। आपको दो सवाल प्लस हो सकते हैं अगर आप प्लेस वैल्यू याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं हम लोग, प्लेस वैल्यू के साथ साथ एक चीज और हमें याद करना है जिसे हम लोग कहते हैं opposite letter, opposite letter, opposite letter. इसी चीज को हम लोग हिंदी भाषा में कहें तो विपरीत वर्ण, विपरीत वर्ण, या तकनीकी भाषा में इसे 27 माइनस एन का अक्षर कहते हैं, 27 माइनस एन का अक्षर। अब ये 27 माइनस एन का अक्षर है क्या चीज, उसको समझ लेते हैं। देखिए वर्णमाला में हर अक्षर का एक विपरीत अक्षर होता है। जैसे शुरू से पहला अक्षर है हमारा ए और अंत से पहला अक्षर है जेड, तो ए का उल्टा क्या होगा जेड, और जेड का उल्टा ए।
शुरू से दूसरा अक्षर बी, अंश से दूसरा अक्षर वाई, तो बी का उल्टा होगा वाई और वाई का उल्टा होगा अक्षर बी। शुरू से तीसरा अक्षर सी, अंश से तीसरा अक्षर यक्स, तो सी का उल्टा होगा यक्स और यक्स का उल्टा सी। इसी तरह शुरू से दसवां अक्षर जे, अंश से दसवां अक्षर क्यू और जे का उल्टा क्यू और क्यू का उल्टा जे। तो अब आपको अगर ये चीज ध्यान रखना है, याद करना है, तो कैसे इसे याद किया जाए, किस तरह से इसको पढ़ा जाए, तो हमने सामने आपको चार्ट बना दिया है। अब इस चार्ट को कैसे याद किया जाए ये बड़ी बात होती है। तो ध्यान दें फ्रेंड्स, इसको हम लोग कैसे याद करेंगे। <clears throat> तो आ, अच्छा एक और चीज, 27 माइनस एन का अक्षर इसे क्या कहते हैं? कुछ लोग ये पूछ सकते हैं कि सर 27 माइनस एन का अक्षर इसे क्यों कहा जाता है? तो ध्यान दें, इसे 27 माइनस एन का अक्षर इसलिए कहा जाता है, जैसे ए की प्लेस वैल्यू, ए की प्लेस वैल्यू है एक, ए की प्लेस वैल्यू एक, अगर हम 27 में से इस एक को घटा दे तो हमारे पास क्या बचेगा? 26। और 26 किसकी प्लेस वैल्यू होती है? ए जेड की। तो ए का उल्टा अक्षर क्या होता है? जेड। उल्टा अक्षर आराम से निकल सकता है। जैसे 10 है जे, जे की प्लेस वैल्यू कितनी होती है? 10। अगर हम 27 में से 10 घटा दें, अगर हम 27 में से 10 घटा दें तो हमारे पास बचेगा कितना? 17। और 17 किस अक्षर की वैल्यू होती है? वो होती है क्यू की वैल्यू। आसानी के साथ हम इसको याद कर सकते हैं, रख सकते हैं। तो 27 माइनस एन का अक्षर भी लगा सकते हैं। और एक तरीका है जिससे याद किया जा सकता है और वो हम गाते बजाते आपको समझाते हैं। एज मतलब किनारा, एज मतलब किनारा, ए जेड कहते हैं कमेंट्री बॉक्स में, मोटा एज लगा गेंद सीमा रेखा के बाहर 4 रन। तो एज मतलब कोर, छोर या किनारा। प्रोनाउंसिएशन सेम है, बाकी स्पेलिंग ई डी जी ई होती है, हमें पता है, आपको भी पता है, लेकिन एज बोलने में प्रोनाउंसिएशन सेम है। तो एज मतलब किनारा और बाई मतलब द्वारा, एज मतलब किनारा और बाई मतलब द्वारा। कहते हैं ना मैथ बाई, Reasoning बाई, तो बाई मतलब क्या हो गया? द्वारा, बी वाई बाई। एज मतलब किनारा, बाई मतलब द्वारा। सी को एक्स बना के देखो, सी को एक्स बना के देखो, आसानी के साथ याद कर सकते हैं। सी मतलब देखना, एक्स मतलब भूतपूर्व, जो चीज देखो उसे भूतपूर्व करो, माया मोह के चक्कर में ना पड़ो। सी एक्स, सी का उल्टा एक्स और एक्स का उल्टा सी। सी को एक्स बना के देखो, मौज करोगे, मौज करोगे होल डे। सी को यक्स बना के देखो, मौज करोगे होल डे। डब्ल्यू का उल्टा डी और डी का उल्टा डब्ल्यू। प्यार के पिछले में तुम पड़ गए, कहां पड़ गए? प्यार के पिछले में तुम पड़ गए, पिछले में तुम पड़ गए, पड़ गए। अब ये प्यार का पिछला क्या है इसको समझ लीजिए मित्र। प्यार, प्यार को अंग्रेजी भाषा में क्या कहते हैं हम लोग? बिल्कुल, प्यार को अंग्रेजी भाषा में कहते हैं love, L O V E, भूलेंगे तो नहीं स्पेलिंग, अजर अमर स्पेलिंग है, अपने नाम की स्पेलिंग भूल जाएंगे लेकिन ये स्पेलिंग एकदम अमर है। और प्यार के पिछले में तुम पड़ गए, कहां पड़ गए? पिछले में। वी का उल्टा ई और ई का उल्टा वी, प्यार के पिछले में तुम पड़ गए। और जब पिछले में पड़े ही हो तो चोट लगेगी, चोट लगेगी कहोगे उफ। प्यार के पिछले में तुम पड़ गए, चोट लगेगी कहोगे उफ। चोट लगती है तो क्या कहते हैं हम लोग? उफ। यू का उल्टा एफ और एफ का उल्टा यू, चोट लगेगी कहोगे उफ। ग्रांट रोड पर भीड़ है भारी, ग्रांट रोड पर भीड़ है भारी, भीड़ है भारी। ग्रांट रोड सुने होंगे, GT road, Grand Trunk Road, G का उल्टा टी और टी का उल्टा G. GT road national highway number two आजकल कहते हैं इसको, राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या दो, दिल्ली से कलकत्ता मिलाने वाली राष्ट्रीय मार्ग, और हमारे इलाहाबाद से भी होके गई है। तो जीटी रोड याद रहे, जी टी, जी टी, जी का उल्टा टी और टी का उल्टा जी। तो ग्रांट रोड पर भीड़ है भारी और नहीं जा सके हनी सिंह, नहीं जा सके हनी सिंह। नाम तो याद ही होगा, यो यो भैया, लेखक, गायक, संगीतकार, गीतकार सब कुछ है अपनी फिल्मों में। हनी सिंह, हनी सिंह से याद कर सकते हैं, एच का उल्टा यस और यस का उल्टा एच, हनी सिंह। और पहुंचे इंडियन रेलवे। जब हनी सिंह जा नहीं पाए, सड़क पर लगी थी भीड़, तो पहुंचे, नहीं जा सके हनी सिंह, पहुंचे इंडियन रेलवे। कहां पहुंच गए? इंडियन रेलवे। इंडियन रेलवे याद कर सकते हैं, रेलवे स्टेशन नहीं, इंडियन रेलवे। आई का उल्टा आर और आर का उल्टा आई। ग्रांट रोड पर भीड़ लगी थी, नहीं जा सके हनी सिंह, पहुंचे इंडियन रेलवे। और इंडियन रेलवे जाकर देखा क्या? देखा नौकर भागा रानी के साथ, नौकर भागा रानी के साथ, रानी के साथ। अब ये नौकर रानी की क्या कहानी है तो देखिएगा दोस्त, ताश के पत्ते में एक जे नाम का पत्ता होता है, ताश के पत्ते में एक जे नाम का पत्ता होता है और एक क्यू नाम का पत्ता होता है। जे मतलब जैक कहते हैं इसको, जैक अंग्रेजी में जैक, और क्यू मतलब अंग्रेजी में इसको कहते हैं क्वीन। क्वीन माने रानी और जैक माने नौकर। तो नौकर भागा रानी के साथ, जे क्यू याद हो सकता है, जे का उल्टा क्यू और क्यू का उल्टा जे। नौकर माने दास गुलाम और रानी बेगम बादशाह। तो इस तरह से हम लोग ले सकते हैं नौकर भागा रानी के साथ, जे का उल्टा क्यू और क्यू का उल्टा जे। और जब भाग रहा था नौकर तो लबाब बांधे हुए था, कमला पसंद चबाकर, कमला पसंद चबाकर। नौकर है दिमाग है कितना, रानियों के साथ भाग रहा है तो एकदम बढ़िया लिए हुए है कमला पसंद। के का उल्टा पी और पी का उल्टा के, कमला पसंद चबाकर। और भाग क्यों रहा था नौकर? प्यार के अगले में वो पड़ गया, प्यार के अगले में वो पड़ गया, वो पड़ गया।
प्यार का अगला मित्र याद कराए थे आपको, प्यार का पिछला वी का उल्टा ई और ई का उल्टा वी, और प्यार का अगला येलो, एल का उल्टा ओ और ओ का उल्टा एल। देखो अगले में पढ़ोगे तो नौकर की तरह भागना पड़ेगा और पिछले में पढ़ोगे तो कहोगे क्या, उफ कहोगे। तो अगला पिछला दोनों बेकार है, इस पर कवि को दया आ जाती है। तो कवि कहता है कि देख तेरी हालत, देख तेरी हालत मनैया। मनैया का मतलब हुआ मैन, एम का उल्टा एन और एन का उल्टा एम, एम का उल्टा एन और एन का उल्टा एम। बिल्कुल आसानी से याद कर सकते हैं, हम एक बार पढ़ रहे हैं, ध्यान सुनिएगा। एज मतलब किनारा, बाई मतलब द्वारा, सी को यक्स बना के देखो, मौज करोगे होल डे। प्यार के पिछले में तुम पड़ गए, चोट लगेगी कहोगे उफ। ग्रांट रोड पर भीड़ है भारी, नहीं जा सके हनी सिंह, पहुंचे इंडियन रेलवे, देखा नौकर भागा रानी के साथ, कमला पसंद चबाकर, प्यार के अगले में वो पड़ गया, देख तेरी हालत मनैया। एक दो बार घर पे इस गाने को गाइए, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए अच्छे से और इसे एकदम बढ़िया से कंठस्थ कर लीजिएगा। हम थोड़ा सा बगल हो जा रहे हैं, आप लोग स्क्रीनशॉट जरूर ले लीजिएगा मित्र। एक दो बार अपने कॉपी में इसको ध्यान से लिखकर याद कर लेंगे। बिल्कुल कभी आपको alphabet coding decoding classification series analogy जैसे प्रॉब्लम्स में, क्वेश्चंस में इसके यूज बहुत आपको जम के मिलेंगे। मतलब परीक्षा में क्वेश्चन देखते मान अगर आपको याद है ये तो सॉल्व कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं अब हम लोग टॉपिक की ओर। तो अब इन सभी से ये अभी बेसिक बातें थी हम लोगों के Alphabet. अब हम लोग Alphabet में टाइप ऑफ क्वेश्चन पे बात करेंगे। और पहला टाइप ऑफ क्वेश्चन जो रहेगा हमारा कि जब वर्णमाला सीधे क्रम में हो, जब वर्णमाला सीधे क्रम में हो, सीधे क्रम में हो, ये पहला क्वेश्चन टाइप है कि जब वर्णमाला सीधे क्रम में हो, वर्णमाला के सीधे क्रम का क्वेश्चन बनेगा। तो वर्णमाला का सीधा क्रम कहां से कहां तक होता है? तो वर्णमाला का सीधा क्रम हम लिखते हैं, बचपन से ही हम लोग पढ़ते भी चले आ रहे हैं। A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. ये वर्णमाला का हमारा सीधा क्रम है। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, वर्णमाला में आपके बाएं हाथ पर वर्णमाला का बायां सिरा है और वर्णमाला में आपके दाएं हाथ पर वर्णमाला का दायां सिरा है। कुल मिलाकर अगर हम वर्णमाला के सामने खड़े हो जाएं तो हमारे लेफ्ट में वर्णमाला का लेफ्ट है और हमारे राइट में वर्णमाला का राइट है। अगर कोई हमसे कहे बाएं से पहला अक्षर, तो बाएं से पहला अक्षर क्या होगा? ए। बाएं से दूसरा अक्षर बी, बाएं से तीसरा अक्षर सी, बाएं से चौथा अक्षर डी। लेकिन अगर हमसे कोई कहे कि बाएं से पांचवां अक्षर कौन सा होगा, पांचवां अक्षर कौन सा होगा। तो बाएं से पांचवां अक्षर, इसको हम ऐसे लिख देते हैं कि भैया हमसे कोई पूछ रहा है बाएं मतलब लेफ्ट और पांचवां मतलब पांच, मतलब हमसे कोई पूछ रहा है लेफ्ट से पांच, तो लेफ्ट से पांचवां अक्षर अगर हम बेसिक गिने तो एक दो तीन चार पांच, पांचवां अक्षर हमारा हो रहा है कौन सा, ई। अगर हमसे कोई कहे बाएं से आठवां अक्षर बेसिक गिने तो एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, आठ का मतलब हो गया एच। अब अगर हम प्लेस वैल्यू याद किए हैं तो आठ एच, एच की प्लेस वैल्यू कितनी होती है, आठ ही तो होती है। ई की प्लेस वैल्यू कितनी होती है, पांच ही होती है। अगर हमसे कोई कहे बाएं दसवां अक्षर तो हम सीधा बोलेंगे वही अक्षर जिसकी प्लेस वैल्यू दस होती है, और दस किसकी प्लेस वैल्यू होती है, बिल्कुल सही, जे की। कोई हमसे कहे बाएं से पंद्रहवां अक्षर तो हम कहेंगे वही जिसकी प्लेस वैल्यू पंद्रह होती है, और पंद्रह किसकी प्लेस वैल्यू होती है, ओ की। अगर कोई हमसे कहे बाएं से छब्बीसवां अक्षर तो हम कहेंगे वह जिसकी प्लेस वैल्यू छब्बीस होती है, और छब्बीस प्लेस वैल्यू किसकी होती है, जेड्स की होती है। तो इस तरह से बाएं से हमारा एक फार्मूला तरीके का बन जाए कि अगर कोई हमसे कहे कि बाएं से यनवा अक्षर, तो हम सीधा बोलेंगे वह अक्षर जिसकी प्लेस वैल्यू यन होती है। जैसे बाएं से पंद्रहवां अक्षर पंद्रह जिसकी प्लेस वैल्यू, बाएं से अठारहवां अक्षर जिसकी प्लेस वैल्यू अठारह हो जाए। अगर इसी तरह से हमसे कोई दाएं से पूछ ले कि दाएं से भैया पहला अक्षर क्या है, तो दाएं से पहला अक्षर क्या है, जेड, दाएं से दूसरा अक्षर वाई, दाएं से तीसरा अक्षर एक्स। अगर हमसे कोई कहे दाएं से चौथा अक्षर, चौथा अक्षर, तो दाएं को अंग्रेजी में कहते हैं राइट, और चौथा मतलब फोर्थ, यानी हमसे आर फोर की बात हो रही है। दाएं से चौथा अक्षर यानी आर फोर की बात हो रही है हमसे। अब ये आर फोर को कैसे डिफाइन करेंगे, ध्यान दे, दाएं का मतलब हो गया राइट are और चौथा मतलब फोर, तो आर फोर कौन सा अक्षर है देखें थोड़ा गिनकर, एक दो तीन चार, चार पर क्या मिल रहा है हमको, डब्ल्यू। डब्ल्यू की प्लेस वैल्यू कितनी होती है, तेईस। अच्छा, दाएं से आठवां अक्षर कोई पूछ ले, राइट टू एट, तो दाएं से आठवां अक्षर कौन सा होगा, पांच छह सात आठ, यस। और यस की प्लेस वैल्यू क्या हो रही है, उन्नीस। अब देखिए इसमें ये वाला मजा नहीं आ रहा, जैसे इसमें कहते थे ना यल दस बराबर दस, यल पंद्रह बराबर पंद्रह, यहाँ आर चार बराबर तेईस हो रहा है, आर आठ बराबर उन्नीस हो रहा है। तो बिल्कुल सिंपल है, ऐसा कैसे इसको निकाला जाए, तो बिल्कुल सिंपल, जैसे कोई दाएं चौथा पूछे ना तो सत्ताईस में से चार घटा दीजिए, बिल्कुल सरल, तेईस मतलब डब्ल्यू। कोई दाएं से आठवां पूछे, सत्ताईस में से आठ घटा दीजिए, क्या उन्नीस मतलब यस। कोई पूछे दाएं से बारहवां अक्षर कौन सा होगा सर, तो सत्ताईस में से बारह घटा देंगे, और जब सत्ताईस में से और जब 27 में से 12 घटाएंगे तो हमारे पास बचेगा 15, और 15 का मतलब ओ। अगर कोई पूछे दाएं से 26वां अक्षर कौन सा होगा, तो हम 27 में से 26 घटा देंगे और हमारे पास बचेगा 1, और 1 का मतलब ए। तो मित्र आप यहां तक समझ चुके होंगे कि कोई भी अगर आपसे पूछता है, जैसे कोई पूछे दाएं से 19वां अक्षर कौन सा होगा वर्णमाला में, तो दाएं से 19वां यानी 27 माइनस 19, और 27 में से 19 घटाएंगे तो हमारे पास बचेगा 8, 8 का मतलब यच। तो आगे बढ़ते हैं अपनी क्लास में। तो इसके क्वेश्चन कैसे बनते हैं, किस तरह के प्रश्न आएंगे, कैसे प्रश्न हमको सॉल्व करने हैं। तो इसके जो क्वेश्चन आएंगे वो इस तरह लिखे रहेंगे। एक क्वेश्चन हम आपको डेमो दे देते हैं कैसे लिखा रहेगा। इस तरह लिखा रहेगा कि यदि वर्णमाला सीधे क्रम में हो, यदि वर्णमाला सीधे क्रम में हो में हो तो बाएं से दसवें अक्षर के दाएं बारहवें अक्षर के बाएं आठवें अक्षर के दाएं तीसरा अक्षर कौन सा होगा। अब परीक्षा में जो क्वेश्चन रहेगा वो इस तरह से ही रहेगा, कौन सा होगा। परीक्षा में इस तरह का प्रश्न होगा कि यदि वर्णमाला सीधे क्रम में हो तो बाएं से दसवें अक्षर के दाएं बारहवें अक्षर के बाएं आठवें अक्षर के दाएं तीसरा अक्षर कौन सा होगा। आगे के प्रश्न हम इतने डिटेल में नहीं लिखेंगे, हम सीधा ऐसे लिखेंगे कि यदि वर्णमाला सीधे क्रम में हो तो हम ऐसे लिख देंगे ए टू जेड। इसका मतलब आप समझ जाइएगा कि वर्णमाला सीधे क्रम की बात कर रहे हैं सर। इसके बाद लिखा है बाएं से दसवां अक्षर एल दस, दाएं बारहवां अक्षर आर बारह, बाएं आठवां अक्षर एल आठ और दाएं तीसरा अक्षर आर थ्री कौन सा होगा, ये क्वेश्चन मार्क लगा दिए। तो आगे हम लोग क्वेश्चन को इसी तरह फॉर्मेट में लिखेंगे, डिटेल नहीं लिखेंगे इतना लंबा चौड़ा। ये पहला क्वेश्चन था इसलिए आपको डिटेल कर दिए इस पर। तो अब इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व किया जाए, तो सॉल्व करने के दो तरीके। एक तो बेसिक तरीका, बेसिक तरीका क्या है जो जनरली बच्चे करते हैं परीक्षा में जाकर, जो नौसिखिया टाइप के होते हैं वो क्या करेंगे, ए बी सी डी लिख देंगे पूरा इस तरह से।
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. ये हमारा बेसिक है। इसमें क्या करेंगे, पूरा ए बी सी डी लिख दिए। हमने आपको पहले ही बता दिया है कि ये वर्णमाला का बायां सिरा है और ये पूरे वर्णमाला का दायां सिरा है। आपके लेफ्ट में लेफ्ट, आपके राइट में राइट। तो हमसे कहा गया कि यदि वर्णमाला सीधे क्रम में हो तो बाएं से दसवां अक्षर बताओ। तो बाएं से पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठवां, सातवां, आठवां, नौवां, दसवां अक्षर। तो बाएं से दसवां अक्षर क्या हो गया, जे हो गया। अब बाएं से दसवें अक्षर के अक्षर के दाएं जाना है, यानी जे के दाएं जाना है। तो ध्यान रखिएगा, जो आपका दायां वो किसी अक्षर का दायां और जो आपका बायां वो किसी अक्षर का बायां। आपके राइट में उस अक्षर का राइट है और आपके लेफ्ट में उस अक्षर का लेफ्ट है। आपके दाएं अक्षर का दायां, आपके बाएं अक्षर का बायां। तो हमसे कहा गया दाएं बाएं से दसवें अक्षर के यानी जे के दाएं बारह जाना है। तो जे के दाएं किधर चलेंगे, के की ओर की आई की ओर, के की ओर। कितना चलना है, बारह। तो एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह। पहुंच गए हम लोग कहां, वी पर पहुंच गए। दाएं बारहवें अक्षर के बाएं आठवां जाना है। अब वी के बाएं किधर चलेंगे, यू की ओर की डब्ल्यू की ओर? ऑब्वियस you की ओर चलेंगे। कितना चलेंगे बाएं, आठ चलेंगे। तो एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, कहां पहुंच गए हम लोग, यन पर पहुंच गए। और फिर यन के बाद लिखा है अक्षर के दाएं तीसरा, यानी यन के दाएं तीसरा, यन के दाएं जाना है ओ की ओर की यम की ओर, ओ की ओर। दायां आपका दायां, दायां आपका दायां, बायां आपका बायां। तो दाएं एक दो तीन, तीसरे अक्षर पे हमारा आंसर बन गया क्या, क्यू बन गया आंसर, आंसर बन गया क्यू। लेकिन फ्रेंड्स इसमें समय बहुत खर्च हुआ और अगर इतना समय लगाकर हम परीक्षा में सवाल हल करेंगे तो निश्चित रूप से हम असफल रहेंगे, क्योंकि वनडे एग्जाम में केवल क्वेश्चन सॉल्व करना ही लक्ष्य नहीं होना चाहिए, कम समय में क्वेश्चन सॉल्व करना ये बड़ा लक्ष्य होना चाहिए। तो अब हम लोग इस सवाल को किस तरह से ट्रिकी या छोटा कर सकते हैं उस पर परिचर्चा करने जा रहे हैं कि कैसे इसको क्या ट्रिक बनाएं कि ये सवाल और छोटा हो जाए। तो हम लोग इसके पहले एक लॉजिक को समझते हैं। लॉजिक यानी फार्मूला। इस फार्मूले को आप लिख भी लेंगे, स्क्रीनशॉट ले लेंगे। फार्मूला या लॉजिक ये है कि सबसे पहले आपको हल करना है, पहले देखिए पहला अक्षर, पहला अक्षर देखेंगे। पहला अक्षर आप ये देखिए कि जो पहला अक्षर है वो एल है या आर्यन है। पहला काम ये देखेंगे कि पहला अक्षर जो दिया है सवाल का वो लेफ्ट से कोई नंबर है कि राइट से कोई नंबर है। अगर आपको पहला अक्षर लेफ्ट से कोई नंबर दिखता है तो सीधा लिख दीजिए नंबर, तथा अगर कोई राइट से नंबर दिखता है तो आप लिखेंगे 27 माइनस उस नंबर को। क्यों लिखेंगे, इसकी चर्चा हम पिछले वाले स्लाइड में कर चुके हैं कि लेफ्ट से कोई नंबर सीधा उसकी प्लेस वैल्यू होती है, लेकिन राइट से कोई नंबर होती है तो वो 27 माइनस नंबर करने पर ही उसकी प्लेस वैल्यू मिल पाएगी। इसके बाद दूसरे स्टेप में जितना अक्षर के दाएं जाइए उतना कर दीजिए प्लस, और जितना बाएं जाइए उतना कर दीजिए माइनस। जितना बाएं जाइए उतना कर देंगे माइनस। जोड़ घटाकर एक संख्या आएगा और उस संख्या को बदल दीजिएगा अक्षर में। मेरे प्यारे मित्रों बिल्कुल सरल है, घबराइएगा नहीं कि सर तो यार दो लाइन में तो इसका ट्रिक लिख रहे हैं, सवाल तो पांच छह लाइन की हो जाएगी। बहुत सरल सवाल बनाएंगे और हो सकेगा तो आप मौखिक हल पकड़ पाएंगे। अभी बोर्ड पर स्क्रीन पर केवल आपके ट्रिक लिखी हुई है, डिटेल इसलिए इतना ज्यादा लिखे हैं ताकि आपको सवाल समझ में आ जाए। सबसे पहला काम है, आप पहला अक्षर देखेंगे। पहला अक्षर आपको एल दिखता है या आर्यन, उस पर वर्क करिए। पहला अक्षर आपको एल दिखता है या आर्यन, उस पर वर्क करना है। एल का मतलब लेफ्ट से कोई नंबर, आर्यन का मतलब राइट से कोई नंबर। अगर पहला अक्षर एल दिखे तो बराबर एल लिख दीजिए, अगर पहला अक्षर आर्यन दिखे तो 27 माइनस एल लिख दीजिए। इसके बाद अक्षर के जितना दाएं जाइए उतना प्लस कर दीजिए, जितना बाएं जाइए उतना माइनस कर दीजिए। जोड़ घटा के जो संख्या आएगी उसको अक्षर में बदल दीजिए। चलिए सवाल देखते हैं। सवाल क्वेश्चन देखने के बाद ये बिल्कुल टॉपिक क्लियर हो जाने वाला है मित्रों, बिल्कुल सरल हो जाएगा, आसान हो जाएगा, बहुत ही आसानी के साथ आप हल कर पाएंगे इसको। क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन कह रहा है यदि वर्णमाला सीधे क्रम में हो तो, ये तो क्वेश्चन का टाइप है। हमने बताया कि अभी हम लोग टाइप एक में चल रहे हैं, यदि वर्णमाला सीधे क्रम में हो। कल पढ़ेंगे यदि वर्णमाला उल्टे क्रम में हो, फिर अर्धांश उल्टेंगे, इसी तरह आगे के सवाल देखेंगे। तो सबसे पहला अक्षर ये दिख रहा है। पहला अक्षर आप बताइए मित्रों, यलन है या आर्यन है? क्या लिखा है? बाएं, बाएं मतलब लेफ्ट, और 10 यानी यल 10 लिखा है। पहला अक्षर क्या है हमारा? यल 10, और यल 10 बराबर 10, यल 15 हो तो बराबर 15, यल 20 हो तो बराबर 20, यल रसगुल्ला हो तो बराबर रसगुल्ला। तो यल 10 बराबर सीधा क्या लिखेंगे हम लोग? 10 लिखेंगे। यल 10 बराबर क्या लिखेंगे? 10 लिखेंगे। सीधा हम लोग, हमने आपको बताया कि पहला अक्षर यल है या आर्यन, अगर यल है तो सीधा यन लिख दो। अगर यही आर दस होता, दाएं से 10 होता, तो हम यहां पर 27 माइनस दस लिखते। तो यल दस है तो यल दस बराबर क्या लिखेंगे? 10 लिखेंगे। इसके बाद देखिए यहां लिखा है अक्षर के, यहां लिखा है अक्षर के, जितना दाएं जाएं उतना प्लस और जितना बाएं जाएं उतना माइनस। अब यही भर काम रह गया, अक्षर के गए दाएं तो दाएं अक्षर के क्या करेंगे? प्लस। क्या प्लस करेंगे? बारह। दाएं बारह जा रहे थे। फिर लिखा है अक्षर के बाएं, बाएं क्या करेंगे? माइनस करेंगे। कितना माइनस करेंगे? आठ माइनस करेंगे। फिर क्या लिखा है? अक्षर के दाएं, दाएं क्या करेंगे? प्लस करेंगे। कितना प्लस करेंगे? थ्री, क्योंकि तीसरा अक्षर करना था। अब इसको जोड़ घटा लेंगे, जोड़ने घटाने पे दस बारह बाईस, बाईस में से आठ गया चौदह, चौदह में तीन जुड़ा सत्रह। एक संख्या आई, कौन सी संख्या आई? सत्रह आई मित्रों। और जो संख्या आई उस संख्या को किसमें बदल देना है? अक्षर में, यानी सत्रह किसकी प्लेस वैल्यू होती है? सत्रह प्लेस वैल्यू होती है क्यू की। सवाल सॉल्व हो गया। अब बिना पेन उठाए इस सवाल को भी लगा सकते हैं हम, बिना पेन उठाए मित्रों, बिना किसी कलम के, बिना किसी चीज के इस क्वेश्चन को हम सॉल्व कर सकते हैं। कैसे सॉल्व किया जाए तो <clears throat> ध्यान दें, एक आध क्वेश्चन और हम लेते हैं, एक क्वेश्चन लेते हैं इस पर हम लोग। जैसे यदि वर्णमाला सीधे क्रम में हो, क्वेश्चन मैंने बताया था कि अब हम क्वेश्चन डायरेक्ट लेंगे, अब सीधा क्वेश्चन पे चर्चा होगी हम लोगों की, डायरेक्ट क्वेश्चन पे बातें होंगी। अब सीधा हम लोग क्वेश्चन पे ही बात करेंगे और क्वेश्चन लिखेंगे नहीं, शॉर्ट में मैंने जैसे बताया था उसी तरह काम करेंगे। तो यदि वर्णमाला सीधे क्रम में हो तो बाएं से पंद्रहवें अक्षर के दाएं आठवें अक्षर के बाएं बीसवें अक्षर के दाएं पांचवां अक्षर कौन सा होगा? यह प्रश्न बन गया हम लोगों का। यदि वर्णमाला सीधे क्रम में हो तो बाएं से पंद्रहवें अक्षर के दाएं आठवें अक्षर के बाएं बीसवें अक्षर के दाएं पांचवां अक्षर कौन सा होगा? अगर आपको पीछे का लॉजिक समझ में आ गया, पीछे का लॉजिक क्या था एक बार हम रिपीट कर देते हैं। सबसे पहले हमें पहला अक्षर देखना है, वो एल एन है या आर एन। एल एन है तो बराबर एन, आर एन है तो सत्ताईस माइनस एन। इसके बाद अक्षर के जितना दाएं जाए उतना प्लस, जितना बाएं जाए उतना माइनस, जोड़ घटाकर एक संख्या आएगा, अक्षर बदल दे। अगर पिछला लॉजिक समझ में आ गया तो इस क्वेश्चन को आप सॉल्व कर सकते हैं। और देखते हैं कैसे इसको सॉल्व किया जाए, किस तरह से इसको सॉल्व किया जाए। तो सबसे पहले इसका पहला अक्षर देखिए, पहला अक्षर यल एन है कि आर एन है? ऑब्वियस पहला अक्षर यल पंद्रह है तो यल पंद्रह बराबर लिख देंगे पंद्रह। अगर आपको ये समझ में आ गया, लॉजिक पिछला समझ में आ गया, तो वीडियो को यहीं पे रोकेंगे, पहले इसको सॉल्व कर लेंगे और उसके बाद सॉल्व किए।
हाँ सॉल्व कर लिए होंगे अगर आपका, तो इसका आंसर बनना चाहिए आपका यच। अगर यच उत्तर आ रहा है तो सही है, नहीं आ रहा है तो देखते हैं इसको। पहले यल पंद्रह, यल पंद्रह बराबर पंद्रह, इसके बाद जितना दाएं गए उतना प्लस, जितना बाएं गए उतना माइनस, और फिर दाएं गए तो फिर प्लस। तो ये हो गया आपका पंद्रह आठ तेईस, तेईस में बीस गया तीन, तीन और पांच मिलकर हो गया आठ, आठ किस अक्षर की वैल्यू होती है एच की। बिल्कुल मौखिक हल कर सकते हैं मित्र, पेन भी चलाने की आवश्यकता नहीं है। एक आध सवाल और देखते हैं कि यदि वर्णमाला सीधे क्रम में हो, यदि वर्णमाला सीधे क्रम में हो तो बाएं से बाईसवें अक्षर के बाएं ग्यारहवें अक्षर के दाएं सातवें अक्षर के बाएं पंद्रहवां अक्षर कौन सा होगा। एकदम सिंपल सरल सवाल लेते हैं। तो सबसे पहला काम देखिए कि वर्णमाला सीधे क्रम में हो तो पहला अक्षर बाएं से है कि दाएं से है। ऑब्वियस मित्र पहला अक्षर बाएं से बाईसवां है, तो बाएं से बाईस बराबर बाईस, फिर उसके बाद जितना बाएं गए उतना माइनस, जितना दाएं गए उतना प्लस, और फिर बाएं गए तो फिर माइनस। जोड़ घटा लीजिए, 22 में 11 गया 11, 11 और 7 18, 18 में 15 गया तो 3, और 3 वैल्यू होती है सी की। बिल्कुल सरल सवाल बन जाना चाहिए मित्र, बिल्कुल आसान हो जाना चाहिए। एक आध क्वेश्चन और बढ़ते हैं हम लोग आगे की ओर। तो एक क्वेश्चन और लेते हैं मित्र, ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन है कि यदि वर्णमाला सीधे क्रम में हो तो दाएं से बारहवें, दाएं से ग्यारहवें अक्षर के बाएं नौवें अक्षर के दाएं चौथे अक्षर के बाएं नौवां अक्षर कौन सा होगा। बिल्कुल सरल क्वेश्चन। क्वेश्चन आपको अगर लिखने देखने में ये चीज समझने में दिक्कत हो, जो आर एल लिखते हैं तो हम बोलते भी हैं क्वेश्चन, उसको अपने कॉपी में नोट कर लीजिए। यदि वर्णमाला सीधे क्रम में हो तो दाएं से ग्यारहवें अक्षर के बाएं नौवें अक्षर के दाएं चौथे अक्षर के बाएं नौवां अक्षर कौन सा होगा। अगर क्वेश्चन आपको समझ में आ गया तो वीडियो यहीं पे रोकें, पहले इसको सॉल्व कर लें। बिल्कुल क्वेश्चन अगर आपको समझ में आ गया, मौखिक सॉल्व हो सकता है मित्र, बहुत दिक्कत नहीं हो रही होनी चाहिए इसमें, बिल्कुल सरल सवाल है जी। बी आया होगा आपका अगर तो आंसर एकदम सही है। आ, पिछले लॉजिक पर अगर हम बात कर लें, जो लॉजिक आपको हमने पढ़ाया था, सबसे पहला काम है आपको देखना है कि पहला अक्षर एल एन है कि आर एन, ये मोस्टली काम है।
ये आपका लोचा है पहले अक्षर का कि वो लेफ्ट से कोई नंबर है कि राइट से कोई नंबर है। अगर लेफ्ट से कोई नंबर है तो नंबर लिख दीजिए, राइट से कोई नंबर है तो 27 माइनस नंबर लिख दीजिए। ये केवल पहले अक्षर में करना है। इसके बाद जितना दाएं जाना है उतना प्लस, जितना बाएं जाना है उतना माइनस। तो अब आप देखिए पहला अक्षर आपका एल है कि आर्यन है। पहला अक्षर आपका एल है कि आर्यन है, ये देखना है मित्रों। तो पहला अक्षर आपका ऑब्वियस क्या है, आर ग्यारह। तो आर ग्यारह बराबर लिखेंगे सत्ताईस माइनस ग्यारह, और सत्ताईस में से ग्यारह गया सोलह। कैसे सर ये क्या कर दिया आप, यहां पे क्यों कर दिया ऐसा? देखिए पीछे हमने लॉजिक आपको बताया है, एल है, यल ग्यारह होता तो हम सीधा ग्यारह, यल बाईस होता तो हम सीधा बाईस लिख देते, लेकिन अगर आर है तो हमें सत्ताईस माइनस करना है। तो हमने सत्ताईस माइनस ग्यारह किया और हमें मिल गया कितना, सोलह। इसके बाद जितना बाएं गए उतना माइनस, जितना दाएं गए उतना प्लस, और जितना बाएं गए उतना माइनस। तो अब यहां पर सोलह में से नौ गया सात, सात चार ग्यारह, ग्यारह में नौ गया तो दो, और दो का मतलब अक्षर आ गया कौन सा, बी आ गया। अगर हम आगे का क्वेश्चन और इस पर बात कर लें तो एक क्वेश्चन और देख लेते हैं। यदि वर्णमाला सीधे क्रम में हो तो दाईं से पच्चीसवें अक्षर के दाएं सत्रहवें अक्षर के बाएं नौवें अक्षर के दाएं दूसरा अक्षर कौन सा होगा? देखिए परीक्षा में ये सवाल दो स्टेप या तीन स्टेप का होगा, हम चार स्टेप लेके चल रहे हैं। यहाँ पे बकायदे लठियाए रहेंगे तो परीक्षा में दिक्कत नहीं होगा, क्यों रघुवीरों? तो फिलहाल चलते हैं अब सवाल की ओर, कैसे सॉल्व किया जाए इसको। तो सबसे पहले पहला अक्षर देखिए, एल है कि आर्यन है। एल होता तो यन, आर्यन है यानी आर पच्चीस है, तो हम लिखेंगे सत्ताईस माइनस पच्चीस, और सत्ताईस में पच्चीस गया तो क्या बचा, दो। इसके बाद जितना दाएं गए उतना प्लस, जितना बाएं गए उतना माइनस, फिर जितना दाएं गए उतना प्लस। एक आध पन्ना दाएं बाएं जाए कोई दिक्कत नहीं, प्लस माइनस करना है। पहले अक्षर में केवल एल एन आर एन देखना है, उसके बाद जितना दाएं जा रहा है उतना प्लस, जितना बाएं जा रहा है उतना माइनस। दो सत्रह उन्नीस, उन्नीस में नौ गया दस, दस दो बारह, और बारह का मतलब कौन से अक्षर की बात हो रही है, यल की बात हो रही है। बिल्कुल सिंपल सवाल बन जाना चाहिए मित्रों। और इसी के साथ हमारा वर्णमाला का सीधा वर्णमाला का टॉपिक खत्म होता है। अगले वीडियो के साथ मिलेंगे उल्टे वर्णमाला और अर्धांश के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।